एडवोकेट भूदेव महानंदिया का अभिवादन स्वीकार कीजिए। साथियों, वर्तमान भारतवर्ष में दो राजनीति मजबूती का साथ लड़ाई लड़ रहे हैं। एक तरफ बहुजन राजनीति, दूसरी तरफ सवर्णों का राजनीति। सवर्ण राम के नाम पर अपना राजनीति कर रहा है और बहुजन समाज छह हजार सात सौ तैतालीस जाति को जोड़ने के लिए कोशिश कर रहा है। बहुजन समाज का पॉलिटिक्स खास करके उत्तर प्रदेश, बिहार में मजबूत है। उसके साथ साथ साउथ इंडिया में आज का तारीख में दलित राजनीति मजबूती का साथ पकड़ बना रहे हैं। दलित राजनीति में प्रमुख पॉलिटिकल पार्टी कौन सा कौन सा पार्टी है? जब हम देखेंगे नेशनल लेवल में, नेशनल पार्टी सिर्फ एक ही पार्टी है, वो है बहुजन समाज पार्टी है। इस पा-, ये पार्टी उत्तर प्रदेश में बिलोंग करता है। उसके साथ साथ और गिनती में आता है समाजवादी पार्टी, बहुजन का पार्टी है। बिहार में लालू प्रसाद जी का आरजेडी राष्ट्रीय जनशक्ति पार्टी है और लोक जनशक्ति पार्टी है, नीतीश कुमार का जेडीयू और बहुत सारे छोटे-छोटे पार्टी भारतवर्ष में है। असलियत में देखेंगे तो बहुजन समाज को रिप्रेजेंट करने वाले एक ही पार्टी दिखाई देता है, ये बसपा यानी बहुजन समाज पार्टी है। जितने भी दलित पार्टी है, इन लोगों का साथ गठबंधन सही से हो नहीं पा रहा है। इसीलिए बहुजन समाज का पार्टी खास करके उत्तर प्रदेश और बिहार में कमजोर दिखाई देता है। दूसरी तरफ पंचासी सवर्ण मतलब पंद्रह लोगों का पार्टी, पंद्रह परसेंट लोगों का पार्टी, चार चार नेशनल पार्टी है। बीजेपी, कांग्रेस, तृणमूल कांग्रेस, आज का तारीख में आम आदमी पार्टी और कम्युनिस्ट, ये सब एक साथ लामबंद होकर इलेक्शन लड़ते हैं और इन लोगों के साथ गठबंधन से अच्छे हैं। ये धर्म का राजनीति करते हैं। कोई भी समाज को बर्बाद करने के लिए या गुलाम बनाने के लिए धर्म ही एक मार्ग है जो सालों साल इन्हें गुलाम बनाकर रखता है। लेकिन बुद्ध, अंबेडकर, पेरियार, फुले का विचार में चलने वाला पार्टी बसपा है। ये पार्टी मानवतावाद को बढ़ावा देता है, लेकिन मनुवादी लोग लामबंद होकर बसपा को फिनिश करने के लिए दिन रात कोशिश कर रहे हैं। हर कोई बहुजन पार्टी को, दलित पार्टी को, S C S T O B C लोगों का पार्टी को फिनिश करने के लिए सवर्णों का लामबंद भारतवर्ष में शुरू हो चुका है।
आइए देखते हैं बिहार में कैसे बहुजन समाज का पार्टी को ये लोग फिनिश कर रहे हैं। बीजेपी का साथ गठबंधन पहले हुआ करता था लोक जनशक्ति पार्टी और वीआईपी पार्टी। लोक जनशक्ति पार्टी को कैसे ये लोग फिनिश कर दिए हैं। बीजेपी का साथ गठबंधन करके लोक जनशक्ति पार्टी वो फिनिश हो गया है। वहां शेड्यूल कास्ट, खास करके बिहार में शेड्यूल कास्ट लोगों का क्षमता कमजोर ऑलरेडी हो चुका है। निषाद समाज का पार्टी वीआईपी पार्टी है। यहाँ का मुखिया, निषाद पार्टी का मुखिया तीन सीट जीते थे, मुकेश सहनी। इनको बीजेपी ने मंत्रिमंडल में जगह दिया। धीरे धीरे उनका जीते हुए तीन एमएलए को कब्जा में ले लिया, यानी यानी हाईजैक कर लिया। अब मुकेश सहनी को मंत्री पद से हटाया गया और वीआईपी पार्टी को बीजेपी निगल गया, यानी वीआईपी पार्टी फिनिश। मेरा कहना का मतलब यह है, बिहार में निषाद पार्टी को फिनिश किया गया, यानी वीआईपी पार्टी को फिनिश किया गया, लोक जन जनशक्ति पार्टी को फिनिश कर दिया गया। वर्तमान जेडीयू बचा है नीतीश कुमार। नीतीश कुमार बीजेपी का साथ मिलकर शासन कर रहे हैं। नीतीश कुमार और आरजेडी का साथ गठबंधन आने वाले 2024 में नहीं होगा तो बिहार में बहुजन का राजनीति खत्म हो जाएगा। यानी भारतवर्ष में पंद्रह का राज होगा और पंचासी का हार होगा। आइए जाते हैं उत्तर प्रदेश में। उत्तर प्रदेश वर्तमान तारीख में नाजुक स्थिति में है। बसपा सुप्रीमो बहन मायावती जी दिन रात कोशिश कर रही है, वो पुराने लहजे में आ रही है और कार्यकर्ता को मनोबल बढ़ाने के लिए कैडर कैंप शुरू कर दी है। आने वाला काल 2024 इलेक्शन के लिए बसपा सुप्रीमो बहन मायावती जी 1970 से लेकर 1900 2007 तक जैसे उनका रणनीति था, जैसे वो बाघ की तरह, बाघनी की तरह यूपी में घूम रही थी, ऐसा वो करेगी तो डेफिनेटली 2024 में बसपा उत्तर प्रदेश में ताकत में आएगा, क्योंकि बसपा का वोटर कैडर होते हैं, इसीलिए थोड़ा आस लगता है।
बिहार में निषाद पार्टी इसीलिए खत्म हो गया है क्योंकि धर्म के राजनीति करते हैं। कुछ दलित होते हैं, कुछ शेड्यूल कास्ट लोग होते हैं, जो टचेबल शेड्यूल कास्ट होते हैं, वो धर्म खुद को हिंदू समझते हैं, वो धर्म को ज्यादा मानते हैं। राम का नाम पर ये वोट दिए थे, इसीलिए निषाद समाज, मलार समाज ये धर्म का नाम पर यूनाइटेड हुए हैं। फूले, अंबेडकर, बुद्ध का विचार पर बिहार में लोग यूनाइटेड नहीं हुए हैं, इसीलिए बिहार में ये डर सता रहा है दलित का पार्ट पॉलिटिक्स फिनिश होने वाला है। उत्तर प्रदेश में इसीलिए बसपा फिनिश नहीं होगा क्योंकि उत्तर प्रदेश में घर घर में बाबा साहेब अंबेडकर का विचार, फूले का विचार और बुद्ध का विचार पहुँच चुका है। बिहार बुद्ध का धरती, लेकिन वहाँ बुद्ध का विचार नहीं है बहुजन समाज में, इसीलिए वहाँ का राजनेता कमजोर हो रहा है। खास करके S C S T OBC का राजनेता बिहार में कमजोर हो रहा है। उत्तर प्रदेश में साम दाम दंड वेद करके बसपा को हराया गया, बसपा हरा नहीं हराया गया, इसीलिए ये उम्मीद का किरण दिखाई दे रहा है। कैडर फिर घूमेंगे और दोबारा ये मजबूती का साथ ताकत होकर उभरेंगे। बात रही अखिलेश यादव का पार्टी। अखिलेश यादव का पार्टी का कैडर धर्म के नाम पर आते हैं। आज भी ये धर्म से भटक गए, भटक रहे हैं। आज भी ये धर्म को मानते हैं, इसीलिए बीजेपी इनका वोट पर सेंध लगाने की ताकत रखता है। बहुजन समाज का लोग, खासकर दलित लोगों को फ्री राशन, फ्री अनाज दे के वोट खरीदने के लिए बीजेपी कोशिश करेगा, लेकिन कैडर के माध्यम से बाबा साहेब अंबेडकर का विचार को लोग फैलाएँगे, क्योंकि बाला बाबा साहेब अंबेडकर उनका वॉल्यूम सत्रह में पेज नंबर 53 पार्ट वन में लिखते हैं, self administration, self help, self respect. ये बात वहाँ का यूपी का कैडर गांव-गांव तक तो पहुँचा देंगे। इसीलिए ये उम्मीद है यूपी में बसपा फिनिश होने वाला नहीं है, लेकिन बिहार में आरजेडी भी फिनिश होने के चांस बहुत है। नीतीश कुमार बीजेपी को छोड़ देगा और अकेला लड़ेगा, मतलब नीतीश का फिनिश हो जाएगा और बीजेपी वहाँ मजबूती का साथ उभरेगा, क्योंकि उनका पास चपरासी से लेकर चीफ जस्टिस तक बीजेपी अपने कब्जा में ले चुका है। प्रशासन अधिकारी बीजेपी का हाथ में अभी आ चुका है। इसीलिए बिहार में नीतीश कुमार जी बीजेपी छोड़ देंगे, अकेला लड़ेंगे तो बीजेपी को फायदा ही फायदा होगा। 2024 इलेक्शन में आरजेडी, लोक जनशक्ति पार्टी और जेडीयू का गठबंधन होकर लड़ेंगे तो वहाँ दलित पॉलिटिक्स मजबूती के साथ आने की संभावना ज़्यादा है। उत्तर प्रदेश में बहन मायावती जी का साथ जितने भी छोटे छोटे बहुजन समाज का पार्टी गठबंधन कर लेंगे या बसपा में शामिल हो जाएँगे तो 2024 में बीजेपी को केंद्र में रोकने के लिए ताकत भर सकते हैं, भरने की संभावना ज़्यादा है। बात रही साउथ इंडिया में, आज की तारीख में साउथ इंडिया में बाबा साहेब अंबेडकर, ज्योतिबा फुले, सावित्रीबाई फुले, बुद्ध पेरियार का विचार मजबूती का साथ आगे बढ़ रहा है। एक तरफ़ दलित मूवमेंट वीक हो रहा है, दूसरी तरफ़ दलित मूवमेंट मज़बूत हो रहा है। दलित मूवमेंट का सबसे बड़ा कमज़ोरी है, मैक्सिमम दलित लोग बहक जाते हैं धर्म के नाम पर। जहाँ कैडर है वहाँ लोग मजबूती का साथ डटकर बीजेपी को मुकाबला कर रहे हैं। जहाँ कैडर नहीं है, ज्ञान का अभाव है, वहाँ schedule caste, schedule tribe, OBC and minority का लीडर को हारना पड़ रहा है। इसलिए भारतवर्ष में हर कोई एडुकेट लोगों को ये ज़िम्मेदारी बनता है भारत का संविधान को बचाने के लिए, पंद्रह को राजनीति से हटाने के लिए और पंचासी का शासन लाने के लिए गोदी मीडिया से लोगों को दूर रखना होगा। बीजेपी का दो एजेंट भारतवर्ष में ज़्यादा मजबूती का साथ काम कर रहा है, वो है एक गोदी मीडिया और दूसरा है उनका IT cell. इनमें से हम लोगों को बचाना है और धर्म का राजनीति में हम लोगों को फंसना नहीं चाहिए। हमारा मकसद है 6747 जो कास्ट है इनको मिटाकर बहुजन बनना है। जिस दिन हम लोग बहुजन बन जाएँगे हम पंचासी हो जाएँगे। हम पंचासी इसीलिए हो नहीं पा रहे, हमें कास्ट के नाम पर, धर्म के नाम पर हमें डिवाइड किया गया है। पंद्रह जानते हैं उनका यूनाइटेड होना ज़रूरी है, इसलिए पंद्रह आज पाँच पाँच नेशनल पार्टी भारतवर्ष में खड़ा कर दिया है। सवर्ण कभी भी S C S T OBC party को वोट नहीं देता, जैसे बीजेपी वाले का समर्थक सवर्ण नहीं करता है। सवर्ण कभी भी बसपा को वोट नहीं देगा, बहुजन समाज पार्टी को वोट नहीं देगा। सवर्ण कभी भी समाजवादी पार्टी को वोट नहीं देता। सवर्ण कभी भी schedule caste, schedule tribe leadership वाले पार्टी को वोट नहीं करता। ये सिर्फ़ ही सिर्फ़ लामबंद होकर आज का तारीख में बीजेपी को वोट देता है।
बहुजन समाज का लोग लामबंद जिस दिन हो जाएंगे और बहुजन समाज पार्टी एक नेशनल पार्टी है, उन्हें वोट डालेंगे, डेफिनेटली पंचासी का शासन होगा, भारत का संविधान बचेगा, भारत का बहुजन समाज का नस्ल बचेगा। नहीं तो हमारा नस्ल सेकंड क्लास सिटीजन बन के भारत में रह जाएंगे और बहुजन समाज का लोगों का जिंदगी जानवर से भी बदतर हो जाएगा। वर्तमान स्थिति में ऐसा ही हो रहा है। स्लोली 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 धर्म के नाम पर लोगों को ठगा जा रहा है। वर्तमान भारत सरकार ऐसा एक कानून ला रहा है, पुलिस को ज्यादा ताकत देगा, उस ताकत के हिसाब से पुलिस को दुरुपयोग करेगा। हमारा लोग आवाज उठाते ही उन्हें उठाकर जेल का अंदर ठूस देगा। ये खतरनाक कानून भारत में बीजेपी सरकार पास कर रहा है, जो 1920 में ब्रिटिश गवर्नमेंट भारत का लोगों को अरेस्ट करने के लिए बनाया था जो कानून, वो कानून को और मजबूत करने के लिए 2022 में बीजेपी ये बिल पेश कर दिए है। इसीलिए लोकसभा और राज्यसभा में ज़्यादा हंगामा है। ये कानून पारित हो गया मतलब भारत वर्ष में schedule caste, schedule tribe, OBC लोगों का राजनीति ही खत्म हो जाएगा। साथियों, संविधान खतरे में है, आपका नस्ल खतरे में है और आप भी खतरे में है, बहुजन समाज खतरे में है। लामबंद हो जाइए, पंद्रह का शासन पंद्रह को शासन से हटा दीजिए और पंचासी को शासन का गद्दी में बिठा दीजिए, तब तो भारत का संविधान बचेगा और देश बचेगा। आप देख रहे हैं voice of people, voice of Bahujan. इस चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, ताकि नया नया खबर हम आप लोगों का पास पहुंचा सके और बाबा साहेब अंबेडकर का मिशन के बारे में आप लोगों को बता सके। Thank you.